Hello students, welcome to upciss. तो tally सीरीज का ये पहला वीडियो है और आज हम इस वीडियो में tally के Syllabus के बारे में डिटेल में देखेंगे। तो उम्मीद है आप लोगों ने tally का जो Syllabus है वो हमारी Website upciss youtube dot com से डाउनलोड कर लिया होगा। तो tally Syllabus हमें जानना इसलिए ज़रूरी है ताकि हमें एक आइडिया बना रहे कि हम कौन से टॉपिक के बाद कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो हमारे कितने टॉपिक क्लियर हो चुके हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं हमें पता रहेंगी। तो इसलिए tally के जो Syllabus है उसे हम शॉर्ट में समझ लेते हैं कि हम कौन-कौन सी चीज़ें tally में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा होगा बेसिक फंडामेंटल, जिसमें हम समझेंगे व्हाट इज़ tally, यानी tally क्या है, tally एक सॉफ्टवेयर है। उसके बाद व्हाट इज़ अकाउंट, अकाउंट क्या होते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट, जो अकाउंट होते हैं उनको क्लासीफाइड किया गया है, terminology of accounting, golden rules of accounting, general entry, pre defined tally group और टाइप्स ऑफ वाउचर। तो ये जो आपका इतना पोर्शन है ये आपका थ्योरी पोर्शन है, यानी थ्योरी है। और ये सभी जो नोट्स हैं हमने ऑलरेडी अपनी Website upciss पे यूट्यूब डॉट कॉम पे डाउनलोड कर दिए हैं, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसे डाउनलोड कैसे करना है वो अभी हम इसी वीडियो के लास्ट में आपको बता देंगे। तो यहाँ पर बेसिक फंडामेंटल के बाद आपका आएगा ओवरव्यू ऑफ tally, जिसमें हम tally ERP 9 को इंटरनेट से डाउनलोड कैसे करना है और उसे इंस्टॉल कैसे करना है, ये सारी चीज़ें देखेंगे। Tally में हम कंपनी वगैरह कैसे बनाते हैं, कंपनी क्या है, ये सब चीज़ें हम देखेंगे। कंपनी को कॉन्फ़िगर करेंगे, उसमें जो भी ऑप्शन फीचर हमारे यूज के होंगे उन्हें हम ऑन ऑफ कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें देखेंगे। और उसके बाद यहाँ पर हम बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ फीचर, जो tally के ऑप्शन है, फीचर्स हैं, उनके बारे में समझेंगे। वाउचर ट्रांजैक्शन एंट्री, यानी कि हम tally में एंट्री कैसे करते हैं उन्हें देखेंगे। और उसके बाद एंट्री करने के बाद हम रिपोर्ट्स कैसे जनरेट करते हैं, कैसे देखते हैं, ये सारी चीज़ें देखेंगे हम। उसके बाद आपके जब ये दोनों टॉपिक क्लियर हो जाएंगे तो ये आपका पूरा थ्योरी पोर्शन होगा, जिसमें हम tally की जो थ्योरी होती है, जो रूल्स होते हैं, उनके बारे में जान लेंगे। और उसके बाद ये आपका tally सॉफ्टवेयर के बारे में हम जो पूरा कंप्लीट जान लेंगे तो यहाँ पर दो चीज़ें हमारी क्लियर हो जाती हैं। फिर उसके बाद यहाँ से हमारी स्टार्ट होगी अकाउंटिंग। इसमें हम कंप्लीट किसी कंपनी का एक फाइनेंशियल ईयर उठाएंगे, यानी कि हम पूरे एक साल की एंट्री देखेंगे कि बिजनेस कैसे स्टार्ट किया जाता है और उसमें जो अकाउंटिंग होती है, हम चीज़ें खरीदते हैं और एक्सपेंसेस होते हैं, इनकम होती है, प्रॉफिट होता है, लॉस होता है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये हम कंप्लीट यहाँ पर हम एक बुक के ज़रिए देखेंगे, पूरा एक प्रोजेक्ट होगा। तो यहाँ पर जो फाइनेंशियल ईयर होगा वो फर्स्ट अप्रैल 2016 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 तक होगा। और इसमें हम डेबिट, क्रेडिट, बाई टू क्या होता है, वाउचर क्या होते हैं, लेज़र क्या होता है, अंडर क्या होता है, ग्रुप कैसे क्रिएट किए जाते हैं, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन देखेंगे जो कि 12 मंथ की कंप्लीट एंट्री होंगी। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन मीन्स जो हमारे बिजनेस होते हैं इंडिया में, जो हमारे बिजनेस होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है आपका सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, जहाँ पर कुछ खरीदा या बेचा नहीं जाता बल्कि सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। और जो दूसरा होता है हमारा वो होता है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। इन्वेंट्री मैनेजमेंट यानी कि ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन। तो हमारे दो बिजनेस होते हैं, तो दोनों बिजनेस को हम कंप्लीट देखेंगे कैसे मेंटेन किया जाता है। तो अकाउंटिंग फर्स्ट केस स्टडी में हम क्या देखेंगे, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को कैसे मेंटेन किया जाता है। उसमें हम डे बुक, ट्रायल बैलेंस कैसे तैयार करते हैं, profit and loss account, balance sheet, closing and opening balance क्या होता है। और ये सारा कुछ आपका कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर हम फाइनली एक एक्सरसाइज भी देखेंगे, इसका आपको सोल्यूशन भी दिया जाएगा।
तो ये काफ़ी बेस्ट है क्योंकि एक्सरसाइज जब आपको मिलेगी तो चीज़ें ज़्यादा बेहतर तरीके से क्लियर हो जाती हैं। तो कैश स्टडी 1 होने के बाद में आपका उसके बाद स्टार्ट होगा यहाँ पर कैश स्टडी 2, जिसमें हम देखेंगे अकाउंट विद इन्वेंट्री, यानी कि जो ट्रेडिंग वाले बिजनेस होते हैं उन्हें कैसे मेंटेन किया जाता है, जिसमें अकाउंट्स और इन्वेंट्री भी होता है। इन्वेंट्री मीन्स होता है गुड्स, गुड्स यानी कि जो माल खरीदा या बेचा जाता है, जहाँ पर परचेज और सेल भी आ जाता है। तो ये भी हम पूरा कंप्लीट 1 ईयर तक की एंट्री को करना देखेंगे। यानी कि आपका जो ये फाइनेंशियल ईयर होगा ये आपका होगा फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक होगा, ये भी आपका, जिसमें हम अकाउंट विद इन्वेंट्री देखेंगे, जिसमें stock item, stock group, unit of measure ये सब क्रिएट करना। ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन की जो जनरल एंट्री होंगी वो टोटल 12 मंथ की होंगी। 12 मंथ की होंगी मीन्स ये हम 12 मंथ में नहीं पढ़ेंगे, बल्कि ये एंट्री 12 मंथ की होंगी। और बाकी जो टैली का पूरा कंप्लीट कोर्स है ये आपका वही मान के चलिए आप 2 से 3 महीने में आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आपका 2 से 3 महीने में कंप्लीट हो जाएगा पूरा टैली का कोर्स। और इसमें आपका परचेज, सेल्स, इनवॉइसिंग पर और provision entry, depreciation entry, adjustment, closing entry, inventory reports, stock summary कैसे देखते हैं, एक्सपोर्टिंग, प्रिंटिंग, मेल वगैरह करना हो या कोई बिल प्रिंट वगैरह करना हो, और क्लोजिंग एंड ओपनिंग बैलेंस, और इसमें भी आपको एक एक्सरसाइज मिलेगी। तो वैसे तो अभी सिलेबस हम पढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर चीज़ें आपके समझ में नहीं आ रही होंगी क्योंकि ये तो आपको पता ही नहीं है, बट यहाँ पर जब जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी। फिर उसके बाद है inventory management with GST। Inventory management हम देखेंगे जीएसटी के साथ में, इसमें आपका टैक्स आ जाएगा। ये आपकी थर्ड बुक होगी, थर्ड बुक में आपका ये सारा कुछ आ जाएगा, C G S T, S G S T, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। इसमें गोडाउन्स वगैरह कैसे बनाए जाते हैं, स्टॉक समरी, ये सारी चीज़ें, कॉस्ट कैटेगरी, कॉस्ट सेंटर, तो ये सारी चीज़ें, इंटरेस्ट वगैरह कैसे लगता है, परचेज रिटर्न, सेल्स रिटर्न कैसे होता है, क्रेडिट नोट और डेबिट नोट वाउचर क्या होते हैं, इन्वेंट्री रिपोर्ट्स यहाँ पर भी देखेंगे, टैक्स रिपोर्ट देखेंगे, क्लोजिंग एंड ओपनिंग बैलेंस, और इसमें भी आपको एक एक्सरसाइज मिलेगी। उसके बाद यहाँ पर एडवांस लेवल में हम देखेंगे, एडवांस लेवल में हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन विद जीएसटी देखेंगे, यानी कि जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, वहाँ पर भी जीएसटी लगता है, तो वो कैसे होता है। और उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग विद जीएसटी देखेंगे, मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, पे रोल मैनेजमेंट देखेंगे, और बाकी जो भी छोटी बड़ी चीज़ें होंगी वो भी हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि टैली में कोई भी चीज़ छूटने ना पाए, और ये भी कोशिश रहेगी कि आपको यहाँ पर यूट्यूब से पढ़ाई करने के बाद आपको कहीं कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन ना करना पड़े। हम यहाँ पर सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश करेंगे, बस आप हमारे साथ बने रहिए। तो टैली का सिलेबस जो है ये क्लियर हो चुका होगा कि हम टैली में कौन-कौन सी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, और जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे ये सारी चीज़ें भी आपकी क्लियर होती चली जाएंगी, और बीच-बीच में हम सिलेबस को दिखाते भी रहेंगे कि हम कौन कितनी चीज़ें पढ़ चुके हैं। उसके बाद ये टैली के नोट्स हैं आपके जो आपने डाउनलोड कर लिए होंगे, और तो ये जो नोट्स हैं ये हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे, और आगे जो आने वाले वीडियो हैं वो काफ़ी स्पीड से आएंगे, और वीडियो थोड़ा बड़े भी हो सकते हैं, 10 से 15 मिनट या फिर 20 मिनट के भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है हम उसमें कौन सा टॉपिक पढ़ाने वाले हैं। और बाकी अगर आप बुक खरीदना चाहें तो आप बुक भी परचेज कर सकते हैं।
यहाँ पर ये हम आस्था पब्लिकेशन की बुक यूज करेंगे। ये टैली वर्क बुक है आस्था पब्लिकेशन की, और अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो आप ख़रीद सकते हैं। यहाँ पर इसका कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल कर सकते हैं और ऑनलाइन बुक आप परचेज कर सकते हैं। वैसे आप कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बुक, क्योंकि जो भी कंटेंट होगा वो हम आ, सारा कंटेंट आपको अपनी website U P C S S YouTube dot com पर अवेलेबल करवा देंगे। तो आप चाहें तो बुक परचेज कर सकते हैं, वरना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। टैली स्टडी मटेरियल डाउनलोड करने के लिए गूगल पर टाइप करें U P C S S YouTube dot com. उसके बाद यहाँ पर आपको नोट्स में जाना है। नोट्स में जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कंप्यूटर के ढेर सारे नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं, एच टी एम एल, एक्सेल के फंक्शन और भी जो स्टडी मटेरियल है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और टैली स्टडी मटेरियल डाउनलोड करने के लिए आपको ओपन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टैली से रिलेटेड जो भी स्टडी मटेरियल होगा वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। जैसे tally syllabus, tally नोट्स, अभी यहाँ पर सिर्फ दो ही पीडीएफ अपलोडेड हैं और आगे धीरे धीरे जैसे जैसे हम सीरीज को आगे बढ़ाएंगे उसमें जो भी कंटेंट यूज़ होगा, जो भी स्टडी मटेरियल यूज़ होगा वो सारा भी अपलोड कर दिया जाएगा और यहाँ से आप आके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा tally syllabus और नोट्स डाउनलोड हो चुके हैं। तो ये आपका टैली का सिलेबस है। तो अगली वीडियो में हम टैली के नोट्स पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.